हेलो फैंट्स स्टोरी एज किसान आपका स्वागत है और देखे दोस्तों आजम लेकिया है उत्रा खर्ण एल्टी एक्जाम के लिए सिच्छन अभिरुची हो मनुप ग्यान से इंपोर्टेंट कोईशन और देखे दोस्तों यह कोईशन प्रीवियस एर में पूछे भी गए तो चलिए हम इसके बारे भी जानेंगे इसके साथ है आपको बता दें कि अगर आप इसकी पीडियाफ राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम में जूट सकते हैं वहां पर आपको इसकी पीडियाफ मिल जाएगी तो चलिए दोस्तों आज हम करेंगे फो पर लिफी से जुट सकते हैं तो चलिए यहां पर आम जानते हैं आज हम जो टॉपい करेंगे वह हमारा सिचाक योगंगुण यह आपकेशन में तो आप देखे तो फोर्ट पॉइंट नंबर पर सिचाक कि याँगंगो अ तो आज हम यहां से करेंगे और देखे दोस्तों य यहां से जो है वो question यहां से 2018 की paper में पूछा गया था तो चलिए आपको दिखाएंगे कि कौन सा question 2018 में यहां से पूछा गया था तो चलिए करते हैं पहला question है यहां पर प्रकृति का ग्यान होना चाहिए इससे क्या होता है इससे सिच्छा की प्रकृतिया में बालक का ध्यान केंद्रित केंद्री है तो यहां पर B option सही दिए गया है नेश्ट को सने पर सिच्छा को आसावादी क्यों होना चाहिए तो सिच्छा को आसावादी होना चाहिए क्योंक इसमिंए कारण है तो वह है यहां पर कभी कभी सिचक को स्वयम नेटी तो गरहन करके छात्रों को यह बताना पड़ता है कि उन्हें क्या करना है तो यहां पर पहला आप्षन सही देगा है नेश्ट कोसर यहां पर सिचक को मनोविज्ञान की जानकारी उसके सिछन कारे में उसकी सहायता कैसे करती है तो कैसे करती है तो उसे परभाव साली डंग से पढ़ाने योग्यां बनाती है तो यहाँ पर D-Option सही जगह है आगे बढ़ते हम नेक्स्ट कोशन के और नेक्स्ट हैं आपे अध्यापक होने के नाते यदि आप किसी विद्यारती की बुरी आदत को सुधारना चाहते हैं तो क्रियात्मक योजना बनाते समय आप अधिगम के किस सिधान्द को ध्यान में रखेंगे तो यहाँ पर देगे अंतर दिष्टी सिधान्द परियात 74 सिधान्द 6 सिधान्द यह सास्त्री अनुबंद सिधान्द को और देखे दोस्तों यही कुशन है जो 2018 में पूछा गया था जिए पच्छा जहां又 2018 में पूछा गया था ज्यापक होने के नाथेब approach की आप थेयुआरथात की द्याना चाते हैं आप प्यूजबंद को सिधान्द को धयान में रखेंगे तो यहां पर देगा अंतरविष्टी सिधान्द परियास 73 अनुबंद सिधान्द और06 जिधान यहां पर option change कर दिये गया है तो कोश्चन पूरा का पूरा सेम हुआ ही तो चलिए हम आगे कड़ते हैं आगे बार योगे सिच्छक को भांसा पर अधिकार होना चाहिए यह है भांसा के द्वारा आपने वीचार छात्रों के समझ आसानी रक सकता हैं तो यहां पर डि worship चीह करता है तो यहां पर यहां पर पूर्प से कर सकता है तो इसका जो स्थाइब कर daaf1 पूर्था से सही, आपने श्वास्त उसे अपने ब्यावसाही में किस प्रकार ओप्र्स पर॥ा है तो यहां पर अपना करहुत AU建 कारे जो है त達परता से कर सकते है तो इसलिए यहां पर पहला option सहीध गया है नेस्ट Convetını यहां पर पाठे करम में शी्छक को क्या लाब होता है तो पाठे करम में शीच्छक को के शीच्छक को बिद्याले में क्या कारे करने चाहिए उसकी ज्ञान हो हो जाता है तो यह इंपोर्टेंट होता है कि अगर पाठेकरम है उसके पास तो सिच्छा के पास तो यहां पर यहां पर समझ सकते हैं कि विद्याले में क्या का रहे हैं क्या करना है तो उसका ग्यान पहले से होगाता है नेश को सने चात्रों में खेल के प्रति रूची पैदा करने है तो क्या करेंगे तो चात्र में खेल के पति अगर रूची पैदा करनी है तो इसके लिए यहां पर खेलों को खेलों के महतों पर बहां सब्सक्राइब देंगे और अच्छे खिलाड़ों का उधारा देंगे तो यहां पर डी ऑप्सन जो देगा है उपरोग सभी आपकी राज से व्यवसाइक निर्देश सन का कारेवार किसके उपर होना चाहिए तो किसके उपर होना चाहिए तो वह है यहां पर यहां पर देगे विद्याले के सिच्छकों के उपर या पर प्रचारे के उपर यहां पर सिच्छक व्याग के उपर तो यह किसके उंचे इ और विद्याले की कमी को पूरा करना तो यह सभी के सभी जोग है यह प्राइबेट सिछन के नरों के कारे होते हैं नेश्ट को पर एक सिछक को व्रिद्नितिक संतोस उस समय प्राप्त होना चाहिए जब की तो जब की उसके विद्यार्थी जीवन में सफल हैं तो यहां पर सी विद्यार्थी में तनाफपन कर देते हैं जो क्या है जो खुद ही अज्ञानी है तो यहां पर सरारति बच्चों के साथ सिछ शच्छ के वयार कैसा होना चाहिए तो सरारती बच्चों के साल सिच्छा का जो भियारों हो चाहिए, वो भी विनम्र किंटु द्रिन होना चाहिए, तो यहां बरी Option सहीद गया है, next question आपके विचार से अच्छे सिच्छा का मुख्या उद्देश है क्या होना चाहिए, तो क्या होना चाहिए तो यहाँ पर देगा है जीवन के नए मुल्यों नए विचारों वह परिवर्थनों का स्वागत करना तो यहाँ पर D option सही देगा है नेश्ट कोशन यहाँ पर अच्छा सिचक होई है तो देखे अच्छा सिचक होई होता है जो सब के साथ प्रेम वह सहनुभूती रखता है तो यहाँ पर D option सही देगा है सिचक होने की कारण विद्याले की पत्रिका में किस विशाय पर लेख लिखना चाहेंगे तो वह है यहाँ पर विद्याले में भाई चारे की भावना का छात्रों में विकास तो यहाँ पर बी ओप्सन सही देगा है कक्चा में पढ़ाते समय सिचक को ध्यान में रखना होगा की शामपट कारे की विशाय सामगरी में तो यहाँ पर बी ओप्सन सही देगा है नेश्ट को सन्यापर अध्यापक छात्रों में लोगपरिय हो जाता है यदि वह चात्रों के सुग्दुक और सैच्छरी कारें में सहायता करता है तो यहाँ पर शी ओप्सन सही देगा है नेश्ट को साफल अध्यापक होने के लिए अधिक आवश्यक है तो कौन सा गुण है वो तो वह है यहां पे विशय वस्तु का समुचित ग्यान होना तो यहां पे C option सही देगा है नेश्ट है आप बिद्यार्थी अध्यापक का सरवाधिक आदर करेंगे यदि वह अपने कारे के प्रती निश्टावान है तो यहां पे A option सही देगा है आप अध्यापक बनना चाहते हैं तो आप अध्यापक बन चाहते हैं क्योंकि आप समाज को आदर सेवं स्वस्त जीवन प्रदान करने के लिए तो यहां पे D option सही देगा है नेश्ट कोशन है अपे अध्यापक समाज का आदर पूरुस माना जाता है तो उसकी प्रविरती कैसी ह क्योंगी तो उसकी प्रविरती कैसी होगी तो वह यहां पर त्याग मय तो यहां पर सी उप्सें सही देगहा नेश्च कोशन आप्पे सिच्छक बाऊदा अपनी खक्चा का सामना नहीं कर पाते क्योंड तो बहुत सा से пр Hazelt का सामना नहीं कर पाते क्योंड की है तो इनमें पहल करने की चमता का को विक्सित कर सके तो यहां पे बी ऑप्शन सही देगा है उस सिच्छक को सबसे उस सिच्छक को सबसे सफल समझना चाहिए जो की तो जो की विद्यारती को प्रेडित कर सके तो यहां पे डी ऑप्शन सही देगा है नेश्ट्या पे कक्छा सिच्छान की वस्ता निर्वर करती है तो वह है यहां पर सिच्छक को व्यावसाइक निपोड़ता पार तो यहां पर भी ऑप्शन सही देगा है नेश्टेया पर सिच्छक तभी अपने छात्रों को प्रवाइद कर सकता है जब की तो जब की वह पढ़ाते समय मनोविज्ञानिक सिच्छा के सिध्धानतों पर चले तो यहां भी ऑप्शन सही देगा है नेश्टेया पर अपने अपने सिच्छण व्यावसाइब इसलिए अपनाया क्योंकि इसमें तो क्योंकि इसमें आपको पढ़ाने में पढ़ाने के बहुत अधिक अफसर मिलते हैं तो यहां पर तो यहां पर देगा है वेस भूसा आधी बाय कारकों पर ध्यान नहीं देना चाहिए तो यहां पर B option सही देगा है Next question यहां पर कक्छा में आपकी द्रिष्टी में सरवाधिक महत्वपुण है तो सरवाधिक महत्वपुण क्या है तो वो है नवीन सिक्छन विधियां तो D option सही देगा है Next question यहां पर विधियाले में किस वर्ग के लोगों की तस्वीर टांगना पसंद करेंगे तो यहां पर देगा है तो वो है यहां पर गांधी एवं महात्मा बुद्ध वर्ग की तो यहां पर C option सही देगा है नेश्ट कुषने आपर सिच्छक इस प्रकार के चातरों से खुस रहते हैं तो जो एक आगरचीत होकर अध्यन करते हैं तो यहां पे बी अप्शन सही दे गए नेस्ट पर परिच्छक की कापिया जाचते समय सिच्छक को तो सिच्छक को उनकी लिखित प्रिष्टों की संख्या पर ध्यान में ध्यान को नहीं देना चाहिए तो यहाँ पर C option सही देगा है नेस्ट पर आपके विचार सिच्छक का सरवादिक मेत्वण गुण है तो सबसे मेत्वण गुण कौन सा है तो वह है यहाँ पर निस्पक छोकर नहीं लेना तो यहाँ पर D option सही देगा है नेस्ट पर ऐसे लोगों को सिच्छन में ध्यान नहीं देना चाहिए जो तो ऐसे को ध्यान में नहीं देना चाहिए जो हमेशा आतों ढंगों और समय के लिए परसांद रहते हैं तो यहाँ पर यह option सही देगा है नेस्ट हैं पर आज कल समा सिच्छकों को अच्छी नजर से नहीं देखता इसका क्या करणा है तो यहाँ पर अधिक ट्यूशन करते हैं अपना कारेलगन से नहीं करते राजनिती में सक्रिय भाग लेते हैं उप्रोग सभी कान तो उप्रोग सभी कान जो है यहाँ पर सही द जरूरत है अगर आप जितना प्रेटिस करेंगे उतना आपका यहाँ पर जो मनोविज्ञान है और जो सिच्छना वीरुची है यह आपका सई होगा और आपकी तब आंसर गलत नहीं होंगे तो इसमें जो है प्रेक्टिस क्या हो सकता पड़ते तो जितना जादा हो सक्याए इसके लिए प्रैटिस करते रहें